नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
आज भारत बंद सुबह छः से रात आठ बजे तक संपूर्ण लॉकडाउन। अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति आरक्षण पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ 21 अगस्त को संपूर्ण भारत बंद की घोषणा की गई है। भीम सेना, बहुजन दलित समाज, बहुजन दलित सामाजिक संगठन ने भारत बंद का ऐलान किया है। 21 अगस्त की सुबह छः बजे से लेकर रात आठ बजे तक संपूर्ण लॉकडाउन रहने की बात कही गई है। आम जनता के लिए एडवाइजरी भी जारी किया गया है और कहा गया है कि हमें आपका एक दिन चाहिए, कृपया सहयोग करें। एडवाइजरी न मानने की दिशा में किसी भी नफा नुकसान की जिम्मेदारी हमारी नहीं होगी। स्थानीय प्रशासन, केंद्र की बीजेपी सरकार, राज्य सरकार और आपकी स्वयं की जिम्मेदारी होगी। बता दें, मेडिकल सेवाओं, पुलिस और फायर सेवाओं को छोड़कर प्रातः छः बजे से रात्रि आठ बजे तक सब कुछ बंद रहेगा। आम जनता को घरों से बाहर निकलने की कोई अनुमति नहीं है, कृपया शांति बनाए रखें। सिर्फ भीम सैनिक घरों से बाहर निकलकर भारत बंद पर नजर रखेंगे। वहीं मॉल, दुकान, कार्यालय, रेहड़ी पटरी, बैंक, एटीएम, मंडी, मार्केट, बाजार, फैक्ट्री, कंपनी, वर्कशॉप, पर्यटक स्थल आदि सब बंद रहेंगे। मुख्यमंत्री मैया सम्मान के नाम पर हो रहा ऑनलाइन फ्रॉड। मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना को लेकर मुख्यमंत्री Hemant Soren का राज्य के लोगों के लिए महत्वपूर्ण संदेश जारी किया गया है। उन्होंने अपने आधिकारिक सोशल मीडिया हैंडल एक्स पर लिखा है कि साथियों, यह अत्यंत महत्वपूर्ण सूचना है। Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के संदर्भ में सूचना आ रही है कि कई लाभुकों के मोबाइल नंबर पर योजना को लेकर कॉल आ रहे हैं, जो पूरी तरह से फर्जी है। इसलिए योजना के तहत निबंधित बहन बेटियों से आग्रह है कि योजना के संदर्भ में या राशि हस्तांतरण से संबंधित कॉल आने पर ओटीपी या अपने बैंक खाते से संबंधित जानकारी कॉल करने वाले के साथ साझा कदापि नहीं करें। Jharkhand सरकार इस योजना को लेकर किसी तरह का कॉल नहीं कर रही, अतः आप सभी सतर्क रहे और ऐसे कॉल आने पर अपने बैंक खाता की जानकारी नहीं दे। तेजी से बढ़ रहे ऑनलाइन फ्रॉड से बचना बहुत जरूरी है। चंपाई सोरेन के तेवर पड़े नरम, गुरुजी से बातचीत के बाद बदला फैसला। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री सह झामुमो नेता चंपाई सोरेन नरम पड़ गए हैं। बताया गया है कि चंपाई सोरेन की झामुमो के सुप्रीमो गुरुजी शिबू सोरेन से दो राउंड फोन पर बातचीत हुई है। इसके बाद उन्होंने फिलहाल अपना निर्णय बदला है। चंपाई सोरेन ने कहा है कि शिबू सोरेन मेरे लिए भगवान है। चंपाई ने कहा है कि दिल्ली में मैंने किसी भी भाजपा नेता से मुलाकात नहीं की। मैं दिल्ली किसी निजी काम से आया था। मेरा भाजपा नेताओं से मिलने का कोई कार्यक्रम नहीं था। भाजपा में शामिल होने की अफवाहों के बारे में पूछे जाने पर उन्होंने कहा है कि मैं यह नहीं समझ पा रहा हूं कि यह सब कौन कह रहा है। इधर सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार पार्टी सुप्रीमो गुरुजी शिबू सोरेन ने चंपाई सोरेन से दो राउंड बात की है। इसके बाद चंपाई सोरेन नरम पड़े हैं।
चाईबासा से पीएलएफआई उग्रवादी गिरफ्तार, दो भाग निकले। पश्चिमी सिंहभूम जिले के मनोहरपुर में अवस्थित समीज आश्रम के पास से पुलिस ने एक पीएलएफआई उग्रवादी को गिरफ्तार करने में सफलता प्राप्त की है। पुलिस ने उसके पास से एक मोटरसाइकिल, तीन कारतूस, पीएलएफआई का पर्चा, चार छोटी डायरी और दो स्मार्टफोन भी बरामद किए हैं। डायरी में ठेकेदारों व कंपनियों से मांगी जाने वाली लेवी का हिसाब किताब लिखा होने के बाद पुलिस ने बताई है। वहीं इस पूरी कार्रवाई के दौरान दो पीएलएफआई उग्रवादी रात का अंधेरा का फायदा उठाकर भागने में सफल हो गए। गिरफ्तार उग्रवादी का नाम नाकुब टूटी है। याकूब गुदग्वाड़ी थाना अंतर्गत बीरकेल गांव का रहने वाला है। सोनारी एयरपोर्ट से उड़ा ट्रेनी विमान दुर्घटनाग्रस्त। सोनारी एयरपोर्ट से मंगलवार सुबह उड़ा एक ट्रेनी विमान अचानक से लापता हो गया है। प्राप्त जानकारी के अनुसार ट्रेनी विमान में एक इंस्ट्रक्टर और एक ट्रेनी पायलट प्लेन उड़ा रहे थे। सोनारी एयरपोर्ट पर युवाओं को पायलट का प्रशिक्षण देने वाली अल्केमिस्ट का विमान मंगलवार सुबह साढ़े ग्यारह बजे उड़ान भरी और थोड़ी देर बाद ही वह एयर ट्रैफिक कंट्रोल के रडार से गायब हो गया। काफ़ी खोज खबर के बाद भी उसका कोई पता नहीं चला है, लेकिन दोपहर लगभग तीन बजे के लगभग पटमदा के स्थानीय निवासियों ने क्षेत्र के थाना की पुलिस को सूचित किया है कि आमदा पहाड़ के पास एक विमान दुर्घटनाग्रस्त हुआ है। इसके बाद स्थानीय पुलिस ने उसकी जानकारी जिला पुलिस कंट्रोल रूम को दे दी है और यहां से स्थानीय प्रशासन ने टाटा स्टील से संपर्क किया है। पाकुड़ में अवैध खनन रोकने गई पुलिस पर हमला। Jharkhand में पाकुड़ जिले के पाकुड़िया थाना क्षेत्र के बेनाकुड़ा ब्राह्मणी नदी घाट पर बालू उठाव व परिवहन रोकने गई पुलिस पर ग्रामीणों ने लाठी डंडा व पत्थर से हमला कर दिया है। स्थिति नियंत्रण में करने के लिए पुलिस ने लाठियां भी भांजी है। अंचलाधिकारी साइमन मरांडी ने छह नामजद व पचास अज्ञात के विरुद्ध प्राथमिकी दर्ज कराई है। थाना प्रभारी अमित कुमार सिंह ने बताया है कि गुप्त सूचना मिली थी कि ग्रामीण एनजीटी का उल्लंघन करते हुए बेनाकुड़ा ब्राह्मणी नदी घाट से बालू का उठाव कर रहे हैं, साथ ही बालू का परिवहन भी कर रहे हैं। सूचना मिलते ही बीडीओ सह सीओ साइमन मरांडी के नेतृत्व में पुलिस बल के साथ छापेमारी करने घाट पर पहुंचे। बालू लोड तीन ट्रैक्टर को जब्त भी किया गया है। जल जमाव को लेकर धनबाद के विधायक का सत्याग्रह। धनबाद शहर के ढैया मंडल बस्ती को जाने वाली सड़क पर बरसात के कारण हुए जल जमाव को हटाने के लिए मंगलवार को धनबाद विधायक राज सिन्हा उसी जमे पानी में जाकर बैठ गए। उन्हें मनाने के लिए नगर आयुक्त रविराज शर्मा धनबाद नगर निगम की सफाई टीम के साथ पहुंच गई।
मशीन लगाकर पानी निकासी का भी काम शुरू कर दिया गया। विधायक राज सिन्हा ने इस आंदोलन में मंडल बस्ती की महिलाएँ भी शामिल हो गई। विधायक के इस आंदोलन के कारण ढैया मुख्य मार्ग पर काफ़ी लोग जुट गए। वहीं दूसरी ओर नगर निगम की टीम भी पानी निकासी को लेकर अपना काम कर रही है। विधायक राज सिन्हा की मांग है कि जब तक पानी निकासी की समुचित व्यवस्था नहीं होती, वे उन्ना आंदोलन समाप्त नहीं करेंगे। डीजीपी अनुराग गुप्ता ने की समीक्षा बैठक। पुलिस मुख्यालय से डीजीपी अनुराग गुप्ता ने सभी जिलों के एसपी के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में अपराध पर अंकुश लगाने का जहां निर्देश दिया है, वहीं विभिन्न मामलों की समीक्षा भी की है। इस दौरान उन्होंने साइबर मामले में बेहतर पुलिसिंग के लिए तीन जिलों की सराहना भी की। जानकारी के अनुसार साइबर कांडों के उद्भेदन के साथ साथ बेहतर अनुसंधान को लेकर गिरिडीह, देवघर और जामताड़ा की सराहना करते हुए डीजीपी अनुराग गुप्ता ने कहा है कि इन जिलों ने अभियान चलाकर साइबर अपराधियों को सलाखों के पीछे पहुंचाया है। डीजीपी ने रंगदारी व लेवी के मामले में अपराधियों और नक्सलियों द्वारा सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचाने, पुलिस अधिकारियों के द्वारा वर्दी के साथ नेम प्लेट लगाने, वहीं महिला थाना की स्थिति, कंट्रोल, ह्यूमन ट्रैफिकिंग, साइबर कांड, पुलिस कंट्रोल रूम की व्यवस्था, ऑनलाइन प्राथमिकी और उसकी जांच की स्थिति, डायल 112 में दर्ज मामलों की स्थिति के साथ साथ महिला अपराध से जुड़े हुए मामलों की समीक्षा की है। पलामू से मध्य प्रदेश के 22 चोर गिरफ्तार। पलामू प्रमंडल की पुलिस ने अंतर्राज्यीय 22 चोर को गिरफ्तार कर लिया है, जिसमें 11 पुरुष व 11 महिला भी शामिल हैं। साथ ही बिहार के गया से एक सोनार मनोज कुमार को भी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। इस संबंध में एसपी रिश्मा रमेशा ने बताया, गिरफ्तार किए गए सभी चोर मध्य प्रदेश के गुना के रहने वाले हैं। बताया है कि ये लोग चोरी करने के बाद चोरी किए गए स्थान से काफ़ी दूर जाकर रहते थे। इन सभी को रेहला से गिरफ्तार किया गया। बताया गया है कि इस तरह से 100 लोगों को चिन्हित किया गया है, जिसमें से 22 लोगों को गिरफ्तार किया गया। बाकी लोगों की गिरफ्तारी के लिए पुलिस प्रयास कर रही है। दिल्ली से कलकत्ता लौटते ही चंपई सोरेन ने दिया बयान। झारखंड के पूर्व सीएम चंपई सोरेन दिल्ली से लौट आए हैं। चंपई सोरेन शाम दिल्ली से लौटकर कोलकाता एयरपोर्ट पहुंचे। इस दौरान जब उनसे झामुमो के द्वारा किए गए अपमान के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा है कि मुझे जो कहना था मैंने कह दिया है। जब उनसे मौजूदा स्थिति के बारे में पूछा गया है तो उन्होंने इंतजार करने को कहा। इधर बीजेपी ने भी कोर कमेटी की बैठक की, जिसमें चुनाव और बदलते राजनीतिक गतिविधियों को लेकर चर्चा हुई है। भारत बंद का झामुमो और कांग्रेस ने किया समर्थन। 21 अगस्त को बुलाए गए भारत बंद का झारखंड के सियासी दलों ने समर्थन किया है। इसे सफल बनाने के लिए पार्टी कार्यकर्ताओं को निर्देश दिया गया है। Jharkhand मुक्ति मोर्चा और Jharkhand कांग्रेस ने भारत बंद का समर्थन किया है। इस संदर्भ में पार्टी के नेताओं और कार्यकर्ताओं को भारत बंद में शामिल होकर सक्रिय भूमिका निभाने को कहा गया। बता दें, पिछले दिनों एससी एसटी के आरक्षण में वर्गीकरण पर सुप्रीम कोर्ट द्वारा लिए गए निर्णय को एससी एसटी वर्ग के उत्थान एवं मार्ग में बाधक बताते हुए सामाजिक संगठनों ने 21 अगस्त 2024 को भारत बंद बुलाया है।
झामुमो के चार विधायकों की सीएम हेमंत के साथ हुई मीटिंग। Jharkhand सरकार में मंत्री चंपई सोरेन को लेकर राज्य में सियासत गरमाई हुई है। सरायकेला से विधायक और वर्तमान सरकार में मंत्री पार्टी पर अपमानित करने का आरोप लगाया है। उनके बीजेपी में जाने की चर्चा तेज है। इसी बीच बड़ी खबर है कि कोल्हान प्रमंडल के चार झामुमो विधायक सीएम आवास पहुँचे। सभी विधायकों ने मुख्यमंत्री Hemant Soren से दो घंटे तक बातचीत की। बातचीत के बाद उन्होंने मीडिया से बातचीत में कहा है कि झामुमो से बाहर जाने का सवाल ही नहीं उठता। सीएम Hemant Soren के साथ झामुमो के चार विधायकों की बातचीत हुई। इसमें बहरागोड़ा से विधायक समीर मोहंती, घाटशिला विधायक रामदास सोरेन, जुगसलाई के विधायक मंगल कालिंदा और पोटका विधायक संजीव सरदार शामिल थे। Jharkhand में ठनका से हर साल 300 की होती है मौत। Jharkhand में ठनका आकाशीय बिजली की चपेट में आने से पिछले 10 साल में करीब 2500 लोगों की जान जा चुकी है। पिछले चार साल से ठनका से मरने वालों की संख्या बढ़ी है। फिलहाल हर साल 300 से 350 लोगों की मौत ठनका से हो रही है। इस साल भी अब तक करीब 200 लोगों की मौत ठनका से हो चुकी है। यह सरकारी आंकड़ा है, जबकि विशेषज्ञ कहते हैं कि यह आंकड़ा बहुत ही कम है। कई मौत ऐसे भी है जिनकी रिपोर्टिंग तक नहीं होती। लोग सरकारी प्रक्रिया से बचने के कारण ठनका से मौत को भी सामान्य मौत बता देते हैं। सीएम ने अपने आवास में पहुँचे लोगों से की मुलाकात। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने मंगलवार को कांके रोड स्थित मुख्यमंत्री आवासीय परिसर में राज्य के विभिन्न क्षेत्रों से पहुँचे आमजनों की समस्याओं को सुना। सीएम आवास पहुँचे लोगों ने मुख्यमंत्री से मिलकर अपनी अपनी समस्या बताई। मुख्यमंत्री स्वयं एक एक लोगों के पास पहुँचे और उनसे आवेदन लिया। इस मौके पर सीएम ने सभी लोगों की समस्याओं के त्वरित समाधान के लिए अधिकारियों को निर्देश भी दिए हैं। मुख्यमंत्री Hemant Soren के आश्वासन के बाद मुख्यमंत्री आवास पहुँचे लोग संतुष्ट दिखाई दिए। इस अवसर पर मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि उनकी सरकार जन समस्याओं के समाधान का निरंतर प्रयास कर रही है। राज्य सरकार का प्रयास है कि मूलभूत और बुनियादी सुविधाओं को आपके गाँव घर तक पहुंचाई जाए। पलामू में मुख्यमंत्री का कार्यक्रम स्थगित। मुख्यमंत्री Hemant Soren का 21 अगस्त को पलामू में आयोजित कार्यक्रम स्थगित कर दिया गया है। मुख्यमंत्री अब 22 अगस्त को अपने निर्धारित कार्यक्रम Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना का शुभारंभ करने पलामू आएँगे। आरक्षण बचाओ संघर्ष समिति के आह्वान पर 21 अगस्त को आयोजित भारत बंद के समर्थन में मुख्यमंत्री का यह कार्यक्रम स्थगित कर दिया गया है। बता दें, Jharkhand सरकार के पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश कुमार ठाकुर ने बताया है कि एससी एसटी आरक्षण में क्रीमी लेयर लागू करने संबंधी सुप्रीम कोर्ट के फैसले के विरोध में आरक्षण बचाओ संघर्ष समिति ने 21 अगस्त को भारत बंद का ऐलान किया है। सुप्रीम कोर्ट ने राज्य सरकार को एससी एसटी आरक्षण में क्रीमी लेयर बनाने की अनुमति दी है। कोर्ट ने कहा है कि जिन्हें वास्तव में इसकी आवश्यकता है उन्हें आरक्षण में प्राथमिकता मिलनी चाहिए।
सिविल सेवा मुख्य परीक्षा का रिजल्ट प्रकाशित करने की मांग। Jharkhand लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित ग्यारहवीं से तेरहवीं सिविल सेवा मुख्य परीक्षा के रिजल्ट प्रकाशन करने की मांग को लेकर मंगलवार को रांची में प्रदर्शन किया गया। बता दें, 342 पदों के लिए आयोजित परीक्षा में शामिल छात्रों ने जेपीएससी गेट पर दिन भर प्रदर्शन किया। नाराज छात्रों ने सरकार और जेपीएससी से मुख्य परीक्षा का रिजल्ट आयोग के वर्तमान अध्यक्ष लिनिमा केरकेट्टा के कार्यकाल समाप्त होने से पहले जारी करने की मांग की है। आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल 22 अगस्त को समाप्त हो रहा है। छात्रों का कहना था कि पिछले दिनों आयोग के द्वारा जारी सूचना में कहा गया था कि अगस्त के दूसरे सप्ताह तक रिजल्ट जारी कर सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन किया जाएगा, लेकिन दूसरा सप्ताह बीत जाने के बाद भी रिजल्ट जारी नहीं किया गया। लातेहार में घर पर सूखा पेड़ गिरने से तीन बच्चों की मौत। बालूमाथ में कजरू भुइयां के घर पर सूखा पेड़ गिरने से उसके तीन बच्चों की मौत हो गई। घटना मंगलवार को हेरहंज थाना अंतर्गत बंदर लोरिया में हुई है। बताया जाता है कि एक सूखे पेड़ की चपेट में आने से एक ही परिवार के तीन बच्चों की मौत हो गई। तीनों बच्चे बंदर लोरिया के कजरू भुइयां के हैं। मंगलवार शाम को तीनों बच्चे अपने घर के पास खेल रहे थे। इसी दौरान तेज आंधी हवा के कारण अचानक सूखा हुआ सिमर का पेड़ कजरू के घर पर गिर गया। इस घटना में उसके तीन बच्चों की मौत हो गई। उसमें एक लड़का और दो लड़की हैं। घटना के बाद पूरे गांव में मातम छा गया है। हेमंत सरकार को कोई खतरा नहीं, कृषि मंत्री। Jharkhand के कृषि मंत्री दीपिका पांडे सिंह ने कहा है कि Hemant Soren के नेतृत्व में महागठबंधन की सरकार अच्छा काम कर रही है। सरकार को कोई खतरा नहीं है और यह अपना कार्यकाल पूरा करेगी। दीपिका पांडे सिंह मंगलवार को महगामा से रांची जाने के क्रम में गोड्डा के अशोक स्तंभ के समीप मीडिया से बात कर रही थी। एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा है कि चंपई दा वरिष्ठ और अनुभवी नेता हैं, हम सभी उनका सम्मान करते हैं। लगता है उन्हें किसी ने बरगला दिया है, जिससे वे तरह-तरह की बातें करने लगे हैं। जब चंपई दा मुख्यमंत्री थे और महगामा में 300 बेड के अस्पताल का शिलान्यास होना था, कार्यक्रम में तत्कालीन Cm champai Soren को आना था, लेकिन वह नहीं पहुंचे थे। तब स्थानीय भाजपा सांसद निशिकांत दुबे ने कहा था कि चंपई सोरेन कार्यक्रम में नहीं पहुंचेंगे, उनसे मेरी बात हुई है। लगता है कि चंपई दा विरोधियों की चाल में वे फंसकर अनर्गल बात कर रहे हैं। चंपई सोरेन का जमशेदपुर में जोरदार स्वागत। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री सह मंत्री चंपई सोरेन दिल्ली से लौटने के दौरान बहरागोड़ा पहुंचे। महोली के समीप नाना होटल में उनके समर्थकों ने उनका जोरदार स्वागत किया। समर्थकों ने फूलों की माला एवं गुलदस्ता लेकर उनका स्वागत किया। उन्होंने कहा है कि बेटी और पोते से मिलने दिल्ली गए थे, उनसे मुलाकात कर लौट आए। सोशल मीडिया पोस्ट पर कहा है कि इसके माध्यम से उन्होंने अपना दर्द बयां किया है। पूर्व मुख्यमंत्री द्वारा सोशल मीडिया में पोस्ट जारी करने को लेकर पूछे जाने पर उन्होंने कहा है कि सोशल मीडिया पर पोस्ट करके उन्होंने अपना दिल का दर्द बयां किया है। उन्होंने अपनी भावनाओं से लोगों को अवगत करा दिया है।
इरफान अंसारी ने अनाथ बच्ची को दिया स्कूटी। जामताड़ा के साइडिंग मोड़ में एक अनोखी घटना हुई है, जिसमें सभी के दिलों को छू लिया है। बता दें, ग्रामीण विकास मंत्री doctor Irfan Ansari scooty showroom के उद्घाटन के लिए पहुँचे थे। वहां मौजूद लोगों की भारी भीड़ के बीच एक मासूम आदिवासी बच्ची की नज़र मंत्री पर टिक गई। मंत्री की नज़र जैसे ही उस बच्ची पर पड़ी, वे उसके पास गए। बच्ची ने कहा, मेरे पापा नहीं हैं, लेकिन आपको देखकर मुझे पापा वाली अनुभूति हो रहा है। मैं रोज़ आपके बारे में सुनती हूँ, आप बहुत बड़े दिल वाले हैं, गरीब के मसीहा के रूप में जाने जाते हैं। बच्ची की बातों ने मंत्री के दिल को छू लिया। उन्होंने तुरंत ही उस बच्ची को अपने पास बुलाया और स्कूटी की चाबी उपहार में दे दी। साथ ही प्यार से कहा, अगर तुम्हारे पापा नहीं हैं तो क्या हुआ, अब से मैं तुम्हारा पापा हूँ। तुम अच्छे से पढ़ाई करो और जीवन में आगे बढ़ो। हेलमेट पहनाकर स्कूटी चलाना और समय पर विद्यालय जाना। तुम्हारी पढ़ाई लिखाई सहित बाकी सभी ज़रूरत का ध्यान रखूँगा। धन्यवाद।